जय महाकाल मित्रों। मित्रों, जो आज मैं आपके लिए अमल लाया हूं दोस्तों, आपको तीन फूल कब्रिस्तान में फेंक देने हैं और एक मंत्र के प्रयोग करके आपको चले आना है घर। दोस्तों, उस मंत्र को आप इक्यावन मर्तबा पढ़िएगा और उस फूल को कब्रिस्तान में फेंक कर रात को बारह बजे आपको घर चले आना है। दोस्तों, विधि क्या है इस अमल की और मंत्र क्या है, सब हम इस वीडियो में बता देंगे, तो आप वीडियो में बने रहें। लेकिन दोस्तों, एक गारंटी लेता हूँ परी एक सौ एक परसेंट हाजिर होगी। तो दोस्तों, अगर आप भी इस अमल को करना चाहते हो तो वीडियो में आप कंप्लीट बने रहें। ज़रा सा भी आप स्किप करते हो परी आपसे कभी हाजिर नहीं होगी, ये मैं कह रहा हूँ दोस्तों। तो चलिए बिना देर की ओर साधना की ओर बढ़ते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए साधना की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों, इस साधना की पहले विधि सुन लीजिए। दोस्तों, इस साधना को किसी भी जाति के लोग, किसी भी मजहब के लोग कर सकते, इसमें कोई परहेज नहीं है दोस्तों। दोस्तों, ठीक बारह बजे रात को दोस्तों इस अमल को करनी है, किसी भी दिन आप कर सकते हो। दोस्तों, अमल करने से पहले आप अच्छे से नहा धो लें और सफ़ेद लिबाज पहन ले और अपने बदन पर खुशबूदार इत्र छिड़क ले और आपको जो स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है या तीन फूल ले ले और कब्रिस्तान में चले जाए। पीछे याद रहे दोस्तों, आपको पीछे नहीं मुड़ना है, सीधे आपको कब्रिस्तान में चले जाना है। और दोस्तों, आपको जो स्क्रीन पर मंत्र दिखाई दे रहा है, इस मंत्र को पढ़ते हुए दोस्तों इस तीन फूल को कब्रिस्तान में फेंक देना है। और उसके बाद दोस्तों आपको वहाँ बैठकर इक्यावन मरतबा उस मंत्र को पढ़कर फिर चले आना है। दोस्तों, आपको पीछे मुड़कर नहीं देखना है। जैसे ही घर आएंगे परी आपके पीछे पीछे आएगी, कुछ धमक की आवाज़ें आएगी, आपको डरना नहीं है, सीधे आपको घर चले आना है। जैसे ही आप कमरे में जाएंगे, कमरे में परी बैठी रहेगी। तो दोस्तों, इस परी से आप कुछ भी काम करवा सकते हैं, नाजायज़ और जायज़। तो चलिए दोस्तों, हम चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट साधन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।